नमस्कार दोस्तों, हेलो एवरीवन। UPPCS 2024 का नोटिफिकेशन आ चुका है और उसी के लिए मैंने एक स्टार्ट करा है क्रैश कोर्स मॉडर्न हिस्ट्री आधुनिक भारत का, जिसमें अभी तक हम लोग दो वीडियोस देख चुके हैं और ये इस सीरीज की तीसरी वीडियो है जिसमें हम लोग बात करेंगे Indian National Congress, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में। साथ ही साथ में जो RO ARO वाले एस्पिरेंट हैं वो भी इस सीरीज को देख सकते हैं, ये सीरीज उनको भी काफी फायदा करेगी। अब ये आप ये समझिए ये वीडियो चलेगी कैसे। पहले इस वीडियो में कांग्रेस को लेके जितने भी फैक्ट हैं और जितने भी कंसेप्ट हैं मैं आपको वो समझाऊंगा। अलग अलग जगह कहाँ कहाँ पे इसके सेशंस हुए हैं, अधिवेशन हुए हैं, उसके बारे में आपको बताऊंगा। फिर हम लोग क्या देखेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, पिछले सालों के प्रश्न जो यूपीपीएससी के एग्जाम्स में आ चुके हैं, किसको लेके, कांग्रेस को लेके। तो जब आप ये पूरी वीडियो देख लेंगे तो आपको सारे फैक्ट, सारे कंसेप्ट और पीवाईक्यू भी जब देख लेंगे सब कुछ कंसेप्चुअल क्लैरिटी हो जाएगी इस टॉपिक को लेके। और ये टॉपिक से आपके क्वेश्चंस भी काफी आते हैं यूपी के एग्जाम में, UPPCS में भी आएगा और RO ARO में भी आएगा। चलिए हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है तुषार मेहरा और आप देख रहे हैं GS Chakravyuh. तो सबसे पहले अगर कांग्रेस की बात करें, कब बनी है कांग्रेस? कांग्रेस आपकी बनी है 1885 में। ठीक है, शुरू में कांग्रेस में 1885 से लेके अगर हम लोग 1905 की बात करें, जो शुरू का 20 साल है, इसमें जिस जिस लोगों का, जिन जिन लोगों का दबदबा रहा है उन लोगों को बोला जाता है मॉडरेट या उदारवादी। ठीक है, अलग अलग नाम है, उनको क्या बोला जाएगा, या तो आप मॉडरेट बोल सकते हैं और हिंदी में क्या बोलेंगे आप लोग, उदारवादी, लिबरल भी बोल सकते हैं या नरमपंथी भी बोल सकते हैं आप लोग। ठीक, इनका ये कहना था कि अंग्रेज लोगों को हमें ज़्यादा परेशान नहीं करना है और अंग्रेज लोग हमारे इंडियंस का, भारतीयों का भला चाहते हैं, बस उनको नीचे की समस्याएं पता नहीं है कि नीचे का जो तबके का इंडियन है उसकी समस्याएं क्या है। अगर हम वो समस्याएं अंग्रेजों को बताएं तो वो लोग सही में भले आदमी हैं और वो हम लोगों को क्या करेंगे, भला करेंगे। मतलब इन लोगों को पूरा भरोसा था अंग्रेजों के जस्टिस में, मॉडरेट। शुरू में इन्हीं लोग का दबदबा रहा है कांग्रेस में। इसमें से कुछ एग्जाम्पल अगर देखें तो कौन कौन है, दादा भाई नौरोजी हो गए, गोपाल कृष्ण गोखले हो गए, आपके आनंद मोहन बोस। मॉडरेट के बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में बात करेंगे, हाँ नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। और फिर एक्सट्रीमिस्ट जो थे आपके उग्रपंथी, चरमपंथी, उनके बारे में भी बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग कांग्रेस को ही रखते हैं। बताया मैंने आपको इसलिए कि थोड़ा हल्का सा ओवरव्यू मिल जाए। अब कांग्रेस के बारे में मैंने आपको बता ही दिया कब बनी है, ये बनी है आपके 1885 में बनी है। किसने बनाई थी, फाउंडर कौन थे, वो थे आपके ए ओ ह्यूम थे, ठीक है, ए ओ ह्यूम। कौन थे ये? ये थे एक अंग्रेज, लेकिन सिविल सर्वेंट थे ये, retired civil servant. Civil servant जैसे आप लोग अभी यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, आप लोग जो आईएएस का एग्जाम देने जा रहे हो, अगर आप लोग आईएएस बन जाओ, आईपीएस या UPPCS में अगर पीसीएस बन जाओगे तो वो सिविल सर्वेंट ही बोला जाता है। आप लोग क्या हो, आ, सरकारी नौकर हो, जनता के नौकर हो, इसलिए सिविल सर्वेंट बोला जाता है आप लोग। अब डिमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है, बहुत अच्छी पोस्ट होती है ये सब, ठीक है, लेकिन सिविल सर्वेंट जोड़ा जाता है। तो ये भी क्या थे, एक रिटायर्ड हो गए थे सिविल सर्वेंट, और इनके मन में क्या कुछ सहानुभूति जागी होगी भारतीयों को लेके, तो इन्होंने क्या करा कि आओ चलो कांग्रेस बनाई जाए। इस समय पे 1885 में वाइसरॉय कौन थे भारत के, इस समय पे कांग्रेस बनी, तो वो थे वाइसरॉय इस समय पे लॉर्ड, ध्यान रखिएगा नाम, लॉर्ड डफरिन। अभी इनके बारे में बात करेंगे, कौन थे? लॉर्ड डफरिन थे इस समय वाइसरॉय। पहला जो सेशन हुआ है, पहला अधिवेशन, ये तो बहुत जरूरी है। इसमें जितने फैक्ट लिख रखे हैं ना आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं, सब बहुत इंपॉर्टेंट है, सब पूछे जाते हैं। कौन थे अध्यक्ष पहले सेशन के? तो वो थे आपके डब्ल्यू सी बनर्जी। पूरा नाम क्या है? उमेश चंद्र बनर्जी। डब्ल्यू सी बनर्जी इतना काफी है। कितने लोगों ने पार्टिसिपेट करा था? बहत्तर लोगों ने। कहाँ पर हुआ था? ये हुआ था आपके बॉम्बे में, ये भी ध्यान रखिएगा, बॉम्बे में। और बॉम्बे में भी किस जगह पे? गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज। कहाँ पे? गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में हुआ था। हर सेशन में किस जगह पे हुआ है वो आपको ध्यान रखना है, जो इंपॉर्टेंट सेशन, कौन से कॉलेज के कौन से स्कूल में वो इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ पहले सेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके लिए सिर्फ पहले सेशन के लिए, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज। तो अभी तक मैंने आपको क्या क्या बता, बता दिया। कब बनी है? 1885 में। आपके किसने बनाई है? ए ओ ह्यूम ने बनाई है, रिटायर्ड सिविल सर्वेंट थे। फिर क्या बताया, पहले अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी। पहला सेशन 1885 में कहाँ हुआ? बॉम्बे में हुआ, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज। कितने लोगों ने पार्टिसिपेट करा? बहत्तर ने। वाइसरॉय कौन थे इस समय पे? वो थे आपके लॉर्ड डफरिन, ठीक है। होता कब, सेशन कब होता था? हर साल दिसंबर के महीने में होता था, ज्यादातर दिसंबर के महीने में हुआ, कभी कुछ कुछ एक्सेप्शन रहे हैं। और दिसंबर के महीने में भी हर साल अलग अलग कोने, मतलब 1885 के दिसंबर महीने में हुआ होगा, फिर 1886 के दिसंबर के महीने में, लेकिन जगह दूसरी होगी। क्यों? क्योंकि कांग्रेस का शुरू में एम था कि हम हर कोनों में जाके, देश के हर कोने में जाके अपनी सेशन अधिवेशन करेंगे, ताकि राष्ट्रवाद की भावना अलग अलग जगहों पे जाके अच्छे से फैल सके। अब मैंने आपको बताया वाइसरॉय लॉर्ड डफरिन थे, इन्होंने कुछ स्टेटमेंट दिए कांग्रेस के बारे में, तो वो जरूर ध्यान रखना है। पूछ लेता है कांग्रेस को लेकर स्टेटमेंट किसने दी है। इन्होंने क्या बोला है? Congress is an organisation of microscopic minorities. क्या? Congress is an organisation of microscopic minorities. Congress सूक्ष्म अल्पसंख्यकों का एक संगठन है। किसने? लॉर्ड डफरिन ने बोला है। इसका मतलब क्या है? देखिए, था क्या, जब कांग्रेस बनी थी अभी शुरू शुरू में 1885 में, तो किन लोगों ने मिलके बनाई थी? उस समय वो जो एकदम एजुकेटेड मिडिल क्लास हुआ करता था, शिक्षित मध्यम वर्गीय, जैसे आपका डॉक्टर हो गया, टीचर हो गए, लॉयर हो गए, जर्नलिस्ट, पत्रकार हो गए, इन सब लोगों ने मिलकर बनाई थी। अब एजुकेटेड लोग उस समय पे बहुत कम हुआ करते थे। आज भी अगर आप डॉक्टर लोग को देखने जाओ, डॉक्टर लोग वैसी पॉपुलेशन के हिसाब, जनसंख्या के हिसाब से काफ़ी कम है, उस समय पे तो और कम थे। लॉयर लोग भी काफ़ी कम थे जो एकदम हाईली स्किल्ड लॉयर थे। तो इन लोगों ने मिलकर ये बनाई कांग्रेस। अब इन लोगों का क्या था, शुरू में जो कांग्रेस में जितने लोग, जिन पढ़े लिखे लोगों ने बनाई, इनका जनता के साथ में जुड़ाव जो था वो बहुत कम था। जनता को लेके इन्होंने कोई आंदोलन भी नहीं करवाया, तो जुड़ाव इन लोगों का बहुत कम था, दूर दूर रहते थे। तो इसी वजह से लॉर्ड डफरिन ने कहा कि ये जनता को तो रिप्रेजेंट कर नहीं रहे, उनका प्रतिनिधित्व कर नहीं रहे, तो इसीलिए ये क्या एक अल्पसंख्यक, एक माइनॉरिटी है। कौन? कांग्रेस, मतलब माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी। इसलिए लॉर्ड डफरिन ने इनके बारे में ये स्टेटमेंट दी थी कि पूरी जनता को, भारत की पूरी जनता को ये लोग रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं, सिर्फ एक छोटा सा जो तबका है, जो बहुत पढ़ा लिखा तबका है, उन्हीं के इंटरेस्ट के लिए ये लोग बात उठा रहे हैं। ये किसने बोला था? लॉर्ड डफरिन ने बोला था, तो ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं किसने दी है। बस दो स्टेटमेंट, एक पहली और एक दूसरी। ये दिए लॉर्ड कर्जन ने, ये भी वाइसरॉय रहे। ये वाइसरॉय कब रहे और इन, नहीं, वाइसरॉय का टाइम तो हम लोग बाद में देखेंगे। इन्होंने किस साल दिए स्टेटमेंट? ये दिए आपके 1900 में, ये ध्यान रखिए, ये पूछ लेगा आपसे, ठीक है। 1900 में स्टेटमेंट दी, क्या बोला? The Congress is tottering to its fall and one of my greatest ambitions while in India is to assist it to a peaceful demise. मतलब ये है कांग्रेस अपने पतन की ओर जा रही है, मतलब अपने खत्म होने, समाप्त होने की ओर जा रही है। भारत में रहते हुए मेरा सबसे अच्छा सपना या सबसे अच्छी महत्वाकांक्षा ये है कि मैं उसका शांतिपूर्ण पतन देख सकूं। मतलब ये शांति से बिना हम लोगों के किसी योगदान के, अंग्रेजों के योगदान के, अपने आप ही क्या हो जाए, खत्म हो जाए और इसका पतन हो जाए। ये किसने बोला? लॉर्ड कर्जन ने बोला। तो स्टेटमेंट काफी इंपॉर्टेंट है, एक बार हिंदी में भी देख ले रहे। कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ा रही है और भारत में रहते हुए मेरी सबसे बड़ी महत्वाकांक्षाओं में से एक इसकी शांतिपूर्ण समाप्ति में सहायता करना है। किसने? लॉर्ड कर्जन ने। इंग्लिश में बता दिया, हिंदी में भी। स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, कांग्रेस को लेके ही है, इसलिए आ सकता है। अब कुछ थ्योरीज हैं। सबसे पहली थ्योरी कांग्रेस को लेके है आपकी सेफ्टी वॉल्व थ्योरी। कौन सी? सेफ्टी वॉल्व थ्योरी किसने दी है? ये दी है आपके लाला लाजपत राय ने। कौन सी सेफ्टी वॉल्व थ्योरी था? क्या सेफ्टी वॉल्व थ्योरी? समझिए, इंपॉर्टेंट है। ठीक, कांग्रेस कब बनी है? ये बनी है आपकी 1885 में। इसी के कुछ सालों पहले ही अठारह सौ सत्तावन में क्या हुआ था? रिवोल्ट ऑफ 1857, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। अब अंग्रेजों के मन में ये था, कुछ ही समय पहले भारतीयों भार, भारतवासियों ने सड़कों पे उतर के हम लोग खिलाफ हथियार उठा लिए, कहीं ऐसा ना हो आगे भी ऐसा हो जाए। जब अठारह सौ सत्तावन में उठा सकते हैं तो बाद में भी तो उठा सकते हैं ना हथियार। और उस समय पे भी अंग्रेजों को काफी नुकसान हुआ था, हालांकि उन्होंने आखिर में रिवोल्ट को रिवोल्ट को सप्रेस कर दिया था, लेकिन नुकसान तो अंग्रेजों का भी काफी ज्यादा हुआ था। अंग्रेजों के मन में था कि उस समय तो चलो हम किसी ना किसी तरीके से बच गए, ऐसा ना बाद में जब भारत लोगों ने हथियार उठा लिया हमारे खिलाफ तो तब तो वाकई हमें बाहर निकाल दे देश से, फिर हम इसी हम जो सोने की चिड़िया ही हमारे हाथों से निकल जाए।
तो ऐसा ना हो कि ये लोग हथियार उठाएं, हम क्या करते हैं, इनके लिए एक संस्था बना के दे देते हैं या एक ऑर्गेनाइजेशन बना के दे देते हैं। कौन सी? कांग्रेस बना के दे देते हैं, ठीक। अब होगा क्या, जो जिन भारतवासियों के मन में गुस्सा होगा उनको ये लगेगा ना कोई जना कोई संस्था है जो हमारी बात उठा सकती है और अंग्रेजों के अंग्रेजों तक रख सकती है। ऐसा ये थ्योरी किसने, लाला लाजपत राय ने जरूर दी है, लेकिन इस वजह से दी, अंग्रेज लोग ऐसा सोच रहे होंगे। अंग्रेज लोग का ये कहना था कि मान लो कांग्रेस ना बनाई, अब जो भारतवासी हैं इनके मन में गुस्सा है वो तो सीधा के हथियार उठा लेंगे और बाहर को निकाल दें हमें इस देश से, हम ना जीत पाए। लेकिन हमने एक संस्था बना दी, कांग्रेस बना दी है, तो क्या होगा, वो भारतवासियों के मन में आएगा कि एक संस्था है, एक ऑर्गेनाइजेशन ऐसा है जो हमारे बारे में सुन सकता है और वो हमारी मांगे किस तक रखेगा, अंग्रेजों तक रखेगा। मतलब ऐसा समझिए, ब्रिटिशर्स ने ऐसा सोचा कि ये हैं आपके अंग्रेज, यहाँ पे है आपके भारतीय इंडियंस और बीच में है कांग्रेस। अगर अंग्रेज भारतवासियों को कोई बात होगी वो इस तक पहुंचाएगा, ये इस तक पहुंचाएंगे। अगर ये बीच में नहीं होता तो सीधा यहाँ तक बात लेके आते हो, कैसे आते, डंडा लेके आते, हथियार लेके आते हो, इन लोग को भगा देते। इसलिए इन्होंने जानबूझ के अंग्रेजों ने किसको बनाया, कांग्रेस को बनाया, ताकि भारतवासियों का गुस्सा हथियारों के तरीके से ना निकले, कांग्रेस तक जाए। कांग्रेस हम के हमारे पास में कैसे संवैधानिक तरीके से, कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से हमारे तक आती रहे और हम उसको क्या कहते हैं, टरकाते रहें। ऐसा अंग्रेजों का कहना था। और ये थ्योरी किसने दी, लाला लाजपत राय ने दी है। ठीक। फिर एक आपकी दूसरी थ्योरी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी, ये किसने दी है, ये दी है आपके आरपी दत्त ने। नाम याद रखिएगा, क्वेश्चन आता है, किसने दी है, आरपी दत्त ने। फिर आपकी लाइटनिंग कंडक्टर थ्योरी, ये किसने दी है, गोपाल कृष्ण गोखले ने दी है। कौन सी, लाइटनिंग कंडक्टर थ्योरी। तीन थ्योरी है, safety valve, conspiracy, lightning conductor, ठीक है। Safety valve Lala Lajpat Rai, conspiracy RP Dutt, lightning conductor Gopal Krishna Gokhale, तीनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब आते हैं सेशंस जो मेन मेन है, ठीक है। सबसे पहले तो आप ये समझिए अट्ठारह सौ पचासी लिखा भी हुआ है, इसलिए मैं लिख भी दे रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए। अठारह सौ पचासी कहाँ पे हुआ है, बॉम्बे में। कौन थे अध्यक्ष, डब्ल्यू सी बनर्जी। छियासी में कहाँ हुआ है, ये हुआ है आपके कैलकाटा में। पहले चार सेशन को तो ध्यान रखिएगा। अठारह सौ छियासी में कहाँ हुआ है, कैलकाटा में। कौन है अध्यक्ष, दादा भाई नौरोजी, ठीक है, दादा भाई नौरोजी। फिर सतासी में कहाँ हुआ है, ये हुआ है आपके मद्रास में। ये मैं लिख इसलिए रहा हूँ ताकि ये याद हो जाए आपको, ये पहले के चार सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। सतासी में कहाँ पे, मद्रास एट्टी सेवन में। फिर एट्टी एट में आपके कहाँ हुआ है, वो हुआ आपके इलाहाबाद में हुआ, तो नाम इसका प्रयागराज हो गया है, ठीक है। तो 85 में बॉम्बे, 86 में कैलकाटा, 87 में मद्रास, 88 में कैलकाटा, ठीक है। 87 में मद्रास में हुआ, उस समय अध्यक्ष कौन है, सैयद बदरुद्दीन तैयब जी, ठीक है, सैयद बदरुद्दीन तैयब जी।
ये पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट बने हैं कांग्रेस के। मतलब ये क्वेश्चन पीवाईक्यू में शायद नहीं है, लेकिन ये क्वेश्चन आता है। क्या आता है? कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष, पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन थे? तो वो हैं आपके बदरुद्दीन तैयब जी। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। Who was the first Muslim president of INC? तो ही वाज बदरुद्दीन तैयब जी, ये आपको याद रखना है। ठीक है, आगे के सेशन देखते हैं। अब जो मेन मेन सेशन है मैं आपको वो समझा दे रहा हूँ, ठीक है। ये सारे सेशंस आपके सामने पीवाईक्यू से जितने इंपॉर्टेंट सेशन है वो सब मैं आपको बताऊंगा। यहाँ सारे सेशन देखने की जरूरत नहीं है। हम लोग मॉडर्न हिस्ट्री में जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे, जैसे मॉडरेट करेंगे, एक्सट्रीमिस्ट, फिर क्रांतिकारी गतिविधि, तो हम ये सब सेशंस तब भी हम लोग याद करते जाएंगे, पढ़ते जाएंगे, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट है मैं सिर्फ आपको भी वही बता रहा हूँ। फिर आपका 1905 के बनारस सेशन को किसने प्रेसिडेंट कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। इस समय स्वदेशी आंदोलन भी चलना था, बंगाल का विभाजन, बंगाल पार्टीशन भी इसी समय अनाउंस हो गया था, ठीक है। 1906 कैलकाटा में कौन बने? दादा भाई नौरोजी। जो आपके एक्सट्रीमिस्ट लोग थे, उग्रपंथी, उन्होंने, उनका कहना था कि हमारा कोई बंदा जो है वो अध्यक्ष बनना चाहिए, लेकिन मॉडरेट लोगों ने कहा नहीं। फिर अंत में दादा भाई नौरोजी को अध्यक्ष बना दिया गया था। उसके बाद में अगर हम लोग देखें जो इम्पोर्टेंट है ये है आपका 1917 का कैलकाटा सेशन। इसमें कौन है अध्यक्ष है? इसमें है आपकी एनी बेसेंट। ये एक अंग्रेज थी, लेकिन ये भारत आ गई थी, इनके मन में भी सहानुभूति थी भारतीयों को लेके, और सही में सहानुभूति थी, कांग्रेस जैसी नहीं जैसे सेफ्टी वाल्व थ्योरी पढ़ी है। इन्होंने इंडिया में आके काफ़ी योगदान दिया है राष्ट्रवाद आंदोलन में, नेशनल मूवमेंट, ठीक है, राष्ट्रीय आंदोलन में। बाद में हम लोग चर्चा तो करेंगे जब इन पे आएंगे। तो 1917 का जो कैलकाटा सेशन है उसमें अध्यक्ष कौन है? अध्यक्ष है आपकी एनी बेसेंट। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये क्वेश्चन इसलिए आएगा कि पूछा जाएगा फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट कौन है कांग्रेस की, पहली महिला अध्यक्ष कांग्रेस की कौन बनी, तो वो है आपकी एनी बेसेंट। इसलिए इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। पहली महिला अध्यक्ष, first women president of Congress Annie Besant. कौन थी? एनी बेसेंट। कौन से साल में? 1917 में। कहां पर हुआ था यह अधिवेशन? ये हुआ था आपके कलकत्ता में। ये तो पूरा याद रखना है आपको, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। फिर हम आगे देखते हैं 1924 का इंपॉर्टेंट है, क्यों? बेलगांव सेशन, बेलगांव, ये इसमें कौन थे अध्यक्ष? इसमें थे महात्मा गांधी जी। एक लौता कांग्रेस का सेशन ही है बेलगांव वाला जिसमें महात्मा गांधी अध्यक्ष बने। मतलब गांधी जी सिर्फ एक ही बार अध्यक्ष बने कांग्रेस के। आप लोगों को लगता होगा बहुत बार बनते गए हैं, लेकिन वो सिर्फ एक ही बार अध्यक्ष बने। कब बने? 1924 में। कौन सा सेशन था? बेलगांव सेशन। बेलगांव है कहाँ पे? कर्नाटका में है, ठीक है। फिर कानपुर का सेशन इंपॉर्टेंट है 1925 का, 1925 का कानपुर का सेशन। इसमें कौन अध्यक्ष बनी है? इसमें बनी है आपकी सरोजनी नायडू। कौन? सरोजनी नायडू। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है? ये तो इंडियन थी ना, ये क्वेश्चन क्यों आता है? ये है फर्स्ट इंडियन वुमेन हिंदी वालों को भी मैं बता रहा हूँ, first Indian women president of INC. पहली महिला अध्यक्ष कौन है? क्वेश्चन ये कंफ्यूजन है। पहली महिला अध्यक्ष, पहली महिला अध्यक्ष है एनी बेसेंट, ठीक है। पहली भारतीय महिला अध्यक्ष, फर्स्ट इंडियन वुमेन प्रेसिडेंट, तो वो है आपकी सरोजिनी नायडू। थोड़ा सा डिफरेंस है लेकिन समझिए। पहली महिला अध्यक्ष वो गई एनी बेसेंट, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष तो वो है आपकी Sarojini Naidu, first Indian women president. लेकिन अगर हम लोग अगर देखा जाए महिलाओं में पहले पहली महिला अध्यक्ष कौन है तो एनी बेसेंट, दूसरी महिला अध्यक्ष तो फिर ऐसे में सरोजिनी नायडू हो गई। लेकिन भारतीयों की बात हो रही है इसलिए पहली आ रही थी। कौन से सेशन में? 1925 के अधिवेशन में। कहाँ हुआ है? अपने कानपुर में ही हुआ है, उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। फिर आपका उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर सेशन, इसमें कौन थे अध्यक्ष? जवाहरलाल नेहरू। फिर उन्नीस सौ अड़तीस का हरिपुरा सेशन, ये सुभाष चंद्र बोस, और 1939 का त्रिपुरी सेशन, इसमें भी सुभाष चंद्र बोस ही अध्यक्ष रहे हैं। ये इंपॉर्टेंट सेशन है। अब हम लोग सीधा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में चलते हैं, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। इस क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है? अच्छा, जहां पे क्वेश्चन पूरा पढ़ने की जरूरत होगी मैं वहां पूरा पढ़ दूंगा, जहां जहां पे शॉर्ट में काम चल जाएगा वो देख लेंगे। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है पहला सम्मेलन कांग्रेस का कहाँ हुआ है, पहली कॉन्फ्रेंस कहाँ पर हुई है कांग्रेस की, फर्स्ट कॉन्फ्रेंस ऑफ आईएनसी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला सम्मेलन मैंने आपको बताया कहाँ हुआ है, मुंबई में हुआ है, ठीक है, मुंबई में, ध्यान रखिए। बोला जा रहा है कि 1885 में कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? The president of Indian National Congress in 1885। भाई 1885 में कौन थे अध्यक्ष? अभी बताया मैंने आपको, तो कौन थे? सी डब्ल्यू सी बनर्जी, उमेश चंद्र बनर्जी, ये मैंने आपको बताया अभी फैक्ट में, ठीक है। आगे क्वेश्चन देखते हैं क्या है। General secretary of the Indian National Congress in the year 1885 was, वर्ष 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के महासचिव कौन थे? 1885 में अध्यक्ष बता दिया उमेश चंद्र बनर्जी, लेकिन जनरल सेक्रेटरी आपके महासचिव वो थे ए ओ ह्यूम। कौन थे? ए ओ ह्यूम। ये फाउंडर भी हैं कांग्रेस के, संस्थापक भी हैं कांग्रेस के, और 1885 के अधिवेशन में ये महासचिव जनरल सेक्रेटरी रहते। हर समय नहीं, सिर्फ 1885 के। जनरल सेक्रेटरी का काम क्या होता है? सब कुछ ऑर्गेनाइज करना, संगठित करना कि सब लोग सही से प्लानिंग होके आ जाए कॉन्फ्रेंस कराने, तो ये इनका काम था ए ओ ह्यूम। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। The Indian National Congress was established during the viceroyalty of, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसके शासनकाल में हुई थी? ये भी बताया। कौन थे वाइसरॉय उस समय? लॉर्ड डफरिन, ठीक, लॉर्ड डफरिन। इन, इन्होंने एक स्टेटमेंट भी दी कांग्रेस को लेके कि वो एक माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी थी, अल्पसंख्यक थी। स्टेटमेंट मैंने आपको बताई, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। The first European to be elected as president of Indian National Congress was, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुने जाने वाले पहले यूरोपीय कौन थे? ठीक, ये क्वेश्चन आया मेन काम का। देखिए मैंने अभी आपको बता रहा हूँ, पहले चार सेशन तो आपको बता दिए, 85 का, 86 का, 87 का, 88 का, नहीं पहले के हाँ चार सेशन बता दिए। 1888 का जो सेशन है वो कहाँ पे हुआ? इलाहाबाद में हुआ है। और उस समय पे अध्यक्ष कौन बने? उस समय पे अध्यक्ष बने जॉर्ज यूले। कौन बने? जॉर्ज यूले बने। ये थे कांग्रेस के पहले अंग्रेज अध्यक्ष, पहले अंग्रेज प्रेसिडेंट, ठीक है, जॉर्ज यूले। सारे भारतीय लोग नहीं अध्यक्ष बने, जैसे एनी बेसेंट थी, एनी बेसेंट भी तो अंग्रेज थी, लेकिन उनको अध्यक्ष बनाया गया था 1917 में, अभी मैंने आपको बताया। ऐसे 1888 में कौन था अध्यक्ष? तब थे अध्यक्ष जॉर्ज यूले, ये एक अंग्रेज थे, इनको अध्यक्ष बनाया गया था। तो पहले आपके अंग्रेज अध्यक्ष जो कांग्रेस के रहे हैं वो कौन रहे? जॉर्ज यूले। कौन से साल में, ये भी जरूरी ध्यान रखना, 1888 में कहाँ हुआ था वो अधिवेशन? वो हुआ था इलाहाबाद में, इलाहाबाद में, समय नाम इसका प्रयागराज है, बता दिए। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? बी, जॉर्ज यूले, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following was never elected as a president of the Indian National Congress? निम्नलिखित में से किसे कभी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में नहीं चुना गया? ऑप्शंस देखते हैं पहले। लाला लाजपत राय भी एक बार अध्यक्ष बने हैं, लाला लाजपत राय भी बने अध्यक्ष, ठीक है। एनी बेसेंट मैंने आपको बताया बनी है 1917 में। मोतीलाल नेहरू भी अध्यक्ष, अध्यक्ष बने, प्रेसिडेंट बने। मोतीलाल नेहरू जवाहरलाल नेहरू के फादर थे, उनके पिताजी थे, ठीक है, ये ध्यान रखिए, ये भी अध्यक्ष बने। बाल गंगाधर तिलक जो थे वो कभी आपके अध्यक्ष नहीं बने, बाल गंगाधर तिलक कभी प्रेसिडेंट नहीं बने कांग्रेस के। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया? वो हो गया आपका डी, बाल गंगाधर तिलक। 1906 में इनका मन था बनने का, ये एक एक्सट्रीमिस्ट उग्रपंथी ग्रुप से थे, इनका मन था, लेकिन उस समय पे भी किसको अध्यक्ष बना दिया गया था? दादा भाई नौरोजी में। ये जब हम लोग उग्रपंथी में पढ़ेंगे, आपके जो गर्मपंथी हैं उसमें हम लोग देखेंगे तब समझ में आएगा कि क्यों नहीं बन पाए थे, क्या वजह थी उस समय, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Who among the following was the first women president of the Indian National Congress? निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी? क्या बोला जा रहा है? पहली महिला अध्यक्ष। तो मैंने अभी आपको बता दिया कौन है पहली महिला अध्यक्ष, वो है आपकी एनी बेसेंट, ठीक है। कौन? एनी बेसेंट है महिला अध्यक्ष। अगर यही होता पहली भारतीय महिला अध्यक्ष, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष तो वो होती है आपकी सरोजनी नायडू, लेकिन पहली महिला अध्यक्ष बोला जा रहा है तो एनी बेसेंट है। कौन से अधिवेशन में बनी, कौन से सेशन में? 1917 के। कहाँ हुआ था? कैलकाटा में हुआ, ठीक है। सब बता चलिए एक बार देख भी ले रहे हैं वो स्लाइड, आप लोग हो जाएगी ये तो 17 के कैलकाटा, ठीक है।
आगे देखते क्या है। Who was the first Indian women president of Congress? Congress की पहली महिला अध्यक्ष, पहली इंडियन, हिंदी में इंडियन नहीं लिखा हुआ है, पहली भारतीय, मतलब फर्स्ट इंडियन वुमेन प्रेसिडेंट, पहली महिला अध्यक्ष तो आपकी एनी बेसेंट हो गई, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष इंडियन वुमेन प्रेसिडेंट, इसमें इंडियन मान लीजिए भारतीय कर लीजिएगा हिंदी वाले, तो जो इंडियन वुमेन प्रेसिडेंट भारतीय महिला अध्यक्ष पहली, तो वो कौन है? वो है आपकी सरोजनी नायडू, ठीक है। सरोजनी नायडू कब बनी है अध्यक्ष? ये बनी 1925 के सेशन में, कहाँ पे? कानपुर। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पुराना एक बार स्लाइड, पुरानी जो वीडियो को बैक करके देख लीजिए, अच्छे समझा दिया था क्यों, क्यों इसका आंसर ये है, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में भी आ गया हो। आगे देखते क्या है। Who among the following was the youngest person to become president of the INC? निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बनने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति थे? बोला जाए सबसे कम उम्र के व्यक्ति, तो वो हैं आपके अबुल कलाम आजाद। कौन? अबुल कलाम आजाद। देखते हैं ठीक है कब बने हैं। तो देखिए अबुल कलाम आज़ाद इसमें तो नहीं, मैं शायद इसमें नहीं लिखा हुआ सेशन में, लेकिन अबुल कलाम आज़ाद जो हैं सबसे कम उम्र में राष्ट्रपति मतलब राष्ट्र प्रेसिडेंट बने हैं। किसके? कांग्रेस के। ठीक है, किसके? कांग्रेस के। कितने साल के थे तब? ये ये थे एग्जैक्ट पैंतीस साल के उस समय पे, और ये बने हैं 1923 के सेशन में बने हैं। कब? 1923 के दिल्ली के सेशन में, ठीक है। तब अबुल कलाम आज़ाद के बारे में एक फैक्ट और ध्यान रखिए, ये इस देश के पहले शिक्षा मंत्री भी थे। He was the first education minister of independent India. Azad Bharat के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? अबुल कलाम आज़ाद। और सबसे कम उम्र के सबसे जवान व्यक्ति कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले, तो वो कौन है आपके? अबुल कलाम आज़ाद, वो भी, ठीक है। अगला देखते हैं। Who among the following suggested the winding up of Indian National Congress after India attained independence? निम्नलिखित में से किसने भारत की स्वतंत्रता के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को बंद करने का सुझाव दिया? बोला जा रहा है किसने सुझाव दिया कि जब हमें आज़ादी मिल जाए, कांग्रेस किस लिए बनी थी? पहले तो यह था राष्ट्रवाद बढ़ाना, बाद में मकसद हो गया था आज़ादी चाहिए 1905 के बाद में। तो किसने बोला कि जब आज़ादी मिल जाए, जब हमारा जो गोल है वो पूरा हो जाए, तब इसको बंद कर देना कांग्रेस को, ऐसा बोला है आपके महात्मा गांधी जी ने। किसने? सी महात्मा गांधी जी ने बोला है। लेकिन फिर वो कांग्रेस बंद तो हुई नहीं, उसके बाद भी भारत पे शासन कांग्रेस नहीं करा, मतलब ये इसी पार्टी का कोई ना कोई प्रधानमंत्री था। आगे क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Given below is the list of persons who became president of Indian National Congress, arrange them in chronological order. मतलब चार नाम दे दिए गए हैं, कौन कौन से नाम? एक नाम है आपका महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और सरोजिनी नायडू। बोला जा रहा है कि कौन किस टाइम पे राष्ट्रपति बना। राष्ट्रपति देखिए, प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति का मतलब आजाद भारत के राष्ट्रपति की बात नहीं हो रही यहाँ पे, इसका मतलब है अध्यक्ष या प्रेसिडेंट, कांग्रेस का कौन कब प्रेसिडेंट बना, तो ये मतलब है इस समय पे आज़ादी अभी मिली नहीं है। इसमें बोला जा रहा है चार, ये चार लोग हैं, चार लोग कभी ना कभी प्रेसिडेंट तो बने, कांग्रेस के अध्यक्ष तो बने, लेकिन उस ऑर्डर में बताइए कब कौन बना, ठीक है। नीचे उन व्यक्तियों की सूची दी गई जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने, फिर उन्हें एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाइए, ठीक है। ये ये क्वेश्चंस काफी ज्यादा आते हैं, मतलब सबसे पहले कौन बना, फिर कौन बना, फिर कौन बना, ये लगाना है हमें। फिर तो हमें टेबल में चलना पड़ेगा, हम लोग देखते हैं जरा। क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है, क्वेश्चन आपके पास काफी आता है। देखिए सबसे पहले तो आपका अगर देखा जाए महात्मा गांधी बने हैं, ठीक, कब? 1924 में। कौन कौन से नाम थे? महात्मा गांधी नाम था, सरोजिनी नायडू, जवाहरलाल नेहरू और सरदार वल्लभ भाई पटेल। 1924 में सबसे पहले तो महात्मा गांधी बन गए, फिर आपकी सरोजिनी नायडू बनी 1925 में, जवाहरलाल नेहरू कब बने? 1929 में बने, और फिर वल्लभ भाई पटेल कब बने? 1931 में बने, ठीक है। तो ये है करेक्ट ऑर्डर इसका, कब कौन बना। अब क्वेश्चन में चलते हैं, क्या क्वेश्चन कह रहा है देखते हैं। तो अगर इस क्वेश्चन को हम देखें, सबसे पहले कौन बना? महात्मा गांधी, मैंने आपको बताया ये आपका पहला है। फिर चौथे नंबर पे बनी आपकी सरोजिनी नायडू, महात्मा गांधी के एक साल के बाद ही, ठीक है। फिर आपका कौन बना? फिर आपके बने जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू, ठीक। फिर कौन बना? तीसरे में बने वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल। और देख लीजिए आप, ये 1924 में आपके महात्मा गांधी, फिर सरोजिनी नायडू, ठीक। तो ये आपका इसका करेक्ट ऑर्डर क्या हो गया इस क्वेश्चन का? पहले देखिए फर्स्ट वाला, सबसे पहले तो पहले वाली होंगे महात्मा गांधी, तो वन फिर फोर, मतलब करेक्ट ऑर्डर होगा वन फोर टू थ्री, ठीक है। तो करेक्ट ऑर्डर कौन सा? वो है आपका सी वाला, वन महात्मा गांधी, फिर सरोजिनी नायडू, फिर जवाहरलाल नेहरू, फिर वल्लभ भाई पटेल, वन फोर टू थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। The only session of the Indian National Congress presided over by Mahatma Gandhi was, Mahatma Gandhi की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एकमात्र सत्र कौन सा था? ये भी मैंने आपको बताया, इन्होंने सिर्फ एक ही बार अध्यक्ष बने हैं, प्रेसिडेंट बने कांग्रेस से, कब? बेलगांव सेशन में। बेलगांव सेशन में कब हुआ था? 1924 में हुआ था बेलगांव सत्र, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Match list one with list two and select, matching करनी, सिर्फ इतना ध्यान रखिए। बोले जरा कब कौन बना है। देखिए सरोजनी, आपको सिर्फ मैचिंग में एक दो ऑप्शन भी पता हो ना तो आप पूरा आंसर सही से कर सकते हो, ठीक है। देखिए सरोजनी नायडू कब बनी है? सरोजनी नायडू भी मैंने आपको बताया 1925 में कानपुर के अधिवेशन में। कहाँ? कानपुर में। तो इनको तो जरा मार्क करिए कानपुर में।
फिर सुभाष चंद्र बोस जब अध्यक्ष बने थे वो कहाँ के बने थे? हरिपुरा सेशन के, ये भी मैंने अभी आपको बताया था सबसे पहले। तो देखिए सी का आपको क्या दिख रहा है, सी का सरो, सरोजिनी नायडू सी में कौन सा आंसर है? टू है। देखिए सी का टू किस किस में आ रहा है, इसमें अब ऑप्शंस में आइए, सी का टू आपका देखिए किस में आ रहा है, इस वाले में आ रहा है, इस वाले ऑप्शन में, बाकी मिला लीजिए और तो किसी में होगा नहीं। जब एक ही में आ जाए ना तो इसका मतलब है यही वाला करेक्ट आंसर है। दिक्कत कब होती है? जब सी का टू दो तीन ऑप्शन में हो, इसमें तो एक ही में है सी का टू। सुभाष चंद्र बोस का मिला लीजिए, सुभाष चंद्र बोस का डी का कौन सा है? वन है, हरिपुरा, ये भी सही आ रहा है, तो इस वजह से इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया? सी है, सी। आप लोग समझे, इंपॉर्टेंट है। बाकी जो एम ए अंसारी हैं वो कहाँ कब अध्यक्ष बने, मतलब किस जगह पे वो बने हैं आपके, आ, देख के बताते हैं आपको, ये बने हैं आपके मद्रास में। कब? मद्रास में बने, ठीक है, उन्नीस सौ सत्ताईस में ये मद्रास में बने एम ए अंसारी। और बाकी आपका जो वो है पुरुषोत्तम दास टंडन, वो नासिक में। आपको दो भी पता लग जाते हैं ना इसमें तो काम हो जाता है। इस ऑप्शन में तो अगर आपको इस क्वेश्चन में तो अगर सरोजिनी नायडू वाला एक भी पता था तो आप कल आप लोग कर लेते, बस हल्का सा कॉमन सेंस लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है, दो तीन क्वेश्चन बचे हैं बस, बस तीन बचे हैं। Who among the following was the president of Indian National Congress continuously for six year? निम्नलिखित में से कौन छह वर्षों तक लगातार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे? मतलब छह वर्षों तक लगातार कौन अध्यक्ष बने रहे? तो ये भी है आपका अबुल कलाम आजाद। कौन? अबुल कलाम आजाद। कब से कब तक थे? उन्नीस सौ चालीस से लेकर छियालीस तक। उन्नीस सौ चालीस में अध्यक्ष बने थे, लेकिन फिर पांच या छह साल कांग्रेस का सेशन नहीं हो पाया था, कांग्रेस का सत्र अधिवेशन नहीं हुआ था, क्योंकि अलग अलग गतिविधि चल रही थी इस टाइम पे। क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन भी चल रहा था। ज़्यादातर सारे अंग्रेज क्या आपके क्या कहते हैं जो भारतीय थे, जो आपके पॉलिटिकल लीडर थे, फ्रीडम फाइटर, उनको जेल में भी डाल दिया गया था। इस वजह से कोई सेशन, कोई अधिवेशन नहीं हुआ था, तभी ये छः साल तक लगातार रहे थे। और आज़ादी के बाद सबसे लंबे समय तक कौन रहा अध्यक्ष कांग्रेस का? तो वो रही हैं श्रीमती सोनिया गांधी जी। ठीक है, श्रीमती सोनिया कब से कब तक? उन्नीस सौ अट्ठानवे से शायद दो हज़ार सत्रह तक। आप लोग भी टाइप करिएगा, मैं हल्का सा कंफ्यूज हूँ, शायद उन्नीस सौ अट्ठानवे से दो हज़ार सत्रह तक अध्यक्ष रही हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोला जा रहा है president of Congress at the time of independence कौन था? स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे स्वतंत्रता के समय? तो वो हैं आपके जे बी कृपलानी। कौन? जे बी कृपलानी, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आजादी के समय जे बी कृपलानी। आखिरी क्वेश्चन देखते हैं क्या है। The last session of Indian National Congress attended by Bal Gangadhar Tilak was. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अंतिम सत्र में बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था। मतलब बोला जा रहा है कौन सा सेशन आखिरी था जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने हिस्सा लिया? तो आखिरी सेशन जिन्होंने हिस्सा लिया था वो था अमृतसर का सेशन। ठीक है, अमृतसर सेशन उन्नीस सौ उन्नीस। इसके बाद में इनकी डेथ हो गई थी बाल गंगाधर तिलक की। ठीक है, इस सेशन के बाद में, इसलिए वो आगे हिस्सा नहीं ले पाए। बाल गंगाधर तिलक एक बहुत बड़ा नाम था इस समय तक भी भारत में उस समय पे, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, इसलिए क्वेश्चन बोला जा रहा है। 1919 का कहाँ सेशन हुआ था? अमृतसर में सत्र। अब अमृतसर में क्यों हुआ 1919 का? क्योंकि 1919 में ही जलियांवाला बाग मैसेकर, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो उसके लिए सहानुभूति के लिए, मतलब अंग्रेजों का प्रोटेस्ट करने के लिए ही सेशन कहाँ रखा गया था? ये अमृतसर में रखा गया था। कब? 1919 में, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे अब ये देखिए क्वेश्चंस खत्म, सारे फैक्ट, सारे कंसेप्ट और सारे मैंने आपको पीवाईक्यू भी करा दिए कांग्रेस के। ये वीडियो एक बार फिर से देख लीजिएगा, इसके बाहर कुछ भी नहीं आएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे मॉडरेट्स की, उदारवादी लोगों की। यहीं पे हम वीडियो खत्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि क्या अच्छा लगा, और अगर कुछ नहीं अच्छा लगा, कुछ आपका सुझाव है, अगर मैं नहीं पसंद आया आपको तो वो भी कमेंट बॉक्स में बताइए। यहीं पे वीडियो भी खत्म करते हैं। नमस्कार।